नमस्कार दोस्तों, आज हम लोग फिर से करने वाले हैं Jpsc के प्रीवियस ईयर के प्रश्नों को एक्सप्लेनेशन के साथ, और इससे और क्या सवाल बन सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर हम लोग पढ़ते ही हैं कि नए क्या सवाल इस टॉपिक से बन सकते हैं, उसको हम लोग करेंगे। और ये सवाल जो है 5th Jpsc 2013 में पूछा गया था, जीएस पेपर 1 Jpsc में, ठीक है। अब ये काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाला है सीडीपीओ एग्जाम के लिए, क्योंकि उसके सिलेबस से मैच करती है। साथ ही साथ हम यदि बात करें तो आने वाली जो Jpsc है 14 Jpsc, उनके लिए भी काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाला है। तो वीडियो को लाइक शेयर करिएगा। This is Part-2 video. Part-1 जो है हमने ऑलरेडी बनाया हुआ है, जिसमें हमने 62 प्रश्न ऑलरेडी कर लिया है। तो आज हम लोग 63 से स्टार्ट करेंगे। इस वीडियो को देखने के बाद आप उस पार्ट 1 को भी देख लीजिएगा, उसके लिंक मैं एक प्लेलिस्ट ही बना दिया है Jpsc previous year question, तो मैं उसके लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। शुरुआत करते हैं। इसकी पीडीएफ आपको Telegram Channel में मिल जाएगी, Analyze4u Telegram में जाकर सर्च कर लीजिएगा। देखिए पहला सवाल है, भारत में महिलाओं के लिए स्थान आरक्षित है, तो ये कहाँ कहाँ है? तो जब यह सवाल 2013 में पूछा गया था उसके अनुसार आंसर हो जाएगा पंचायती राज व्यवस्था, मगर अभी फिलहाल स्थिति अलग हो गई है, अब इसमें आंसर अलग होगा, ठीक है। तो देखिए क्या आंसर होगा, तो 128वां संविधान संशोधन जो है, कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट जो है वो किया गया, और इसमें एक आपको मालूम है कि विधेयक लाया गया, एक बिल जो है कानून में हालांकि बाद में परिवर्तित हो गया, और इसका नाम है नारी शक्ति वंदन विधेयक, नारी शक्ति वंदन विधेयक, ठीक है। तो बेसिकली ये क्या है, तो नारी शक्ति वंदन विधेयक में क्या हुआ कि 33% सीट, या यूं बोलिए कि 1/3 जो सीट है वो रिजर्व कर दी गई विमेंस के लिए, महिलाओं के लिए। कहाँ पे, तो लोकसभा और जो विधानसभा है, लेजिस्लेटिव असेंबली है, वहाँ पे सीटें ये रिजर्व कर दी गई हैं। याद रखिएगा राज्यसभा में सीटों का रिजर्वेशन नहीं करा गया है। अब देखिए यहाँ पे ध्यानपूर्वक सुनिएगा और बहुत सारी महत्वपूर्ण बातें हैं जिसको मैं यहाँ पे डिस्कस करूंगा। यहाँ पे पहले ऑप्शन पे डिस्कस करते हैं, फिर और इंपॉर्टेंट चीजें यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले बात करें तो पंचायती राज व्यवस्था में ऑलरेडी 1/3 जो है वो विमेंस के लिए रिजर्व था पहले से। अब यहाँ पे हो गया किसमें, लोकसभा में, ठीक है, और यहाँ पे राज्य की विधानसभा में। तो यहाँ पे ए बी डी तीनों ही सही है। तो यहाँ पे एक ऑप्शन और नेक्स्ट एग्जाम में यदि डालेगा तो एक ऑप्शन यहाँ पे लिख देगा कि इनमें से सभी, ठीक है, मंत्रिमंडल को काट के इनमें से सभी ऑप्शन दे देगा। तो याद रखिएगा ए बी सी और डी तीनों ही ऑप्शन यहाँ पे सही है, ठीक है, इतना क्लियर हो गया चीजें। अब देखिए यहाँ पे ये जो रिजर्वेशन दी गई है 15 साल के लिए दी गई है और अभी ये लागू नहीं हुई है। 2024 का जो इलेक्शन है इसमें ये लागू नहीं हुई है, ठीक है। क्यों नहीं लागू हुई है, देखिए हमारे भारतवर्ष में अभी जो लोकसभा की आप सीटें देखते हैं कि जैसे मान लीजिए झारखंड में लोकसभा की सीटें कितनी है, ठीक है, बिहार में कितनी है, इस प्रकार से यूपी में कितनी है, तो अलग-अलग राज्यों में जो लोकसभा की सीटें हैं उनका जो अ, सीट की संख्या है वो अलग-अलग है। और ये किस बेसिस पे है, तो 1971 में जो जनगणना हुआ था, ठीक है, सेंसस हुआ था, उस बेसिस पे है, ठीक है। अभी 2011 में आपको मालूम है कि पिछली जनगणना 2011 में हुई है, दस दस साल में होती है 2021 में नहीं हो पाई कोरोना के कारण, ठीक है। मगर 2011 में हुई थी, मगर 2011 का डेटा को नहीं लेते हम लोग। हम लोग 1971 का डेटा को लेते हैं। क्यों लेते हैं? इसके पीछे कारण है। कारण कुछ इस प्रकार से है, यदि आप इंडिया का मैप को ध्यान से देखेंगे, ठीक है, तो मैं जरा रफ मैप बना रहा हूँ यहाँ पे। अब देखिए, यहाँ पे आप यदि देखेंगे तो नॉर्थ इंडिया जो है, जहाँ पे आप बंगाल बोले, बिहार बोले, स्पेशली ये दो स्टेट की मैं मेंशन करना चाहूँगा, ठीक है, बिहार, बंग, बंगाल हो गया, झारखंड हो गया, ये सब जो स्टेट है, नॉर्थ जो इंडिया है हमारा, वहाँ पॉपुलेशन बहुत जो है रैपिडली इंक्रीज हुई 1971 के बाद, ठीक है। और जो साउथ इंडिया है, जहाँ पे आप केरल देख रहे हैं, तमिलनाडु देख रहे हैं, वहाँ पे जो जनसंख्या है वो उस रैपिडली उस रैपिड तरीके से नहीं बढ़ी। इसके पीछे कई सारे कारण हैं। शिक्षा, सबसे पहले साउथ इंडिया में शिक्षा बहुत अच्छी रही। उसके बाद दूसरा कारण यह है कि उन्होंने जो परिवार नियोजन है, इस प्रकार की चीज़ें उन्होंने काफ़ी अच्छे से वहाँ पे इम्प्लीमेंट किया, जिसके कारण साउथ इंडिया में जनसंख्या कम है। अब दिक्कत क्या है कि हमारे देश में जो यहाँ पे लोकसभा क्षेत्र का डिसीजन होता है वो पॉपुलेशन के बेस पे होता है। तो उस बेसिस पे आप देखेंगे तो ये जो हमारा यहाँ पे साउथ इंडिया है, पॉपुलेशन कम होने के कारण वहाँ पे लोकसभा क्षेत्र कम होंगी। तो इनसे क्या होगा कि इनके इनको एक तरह से प्रॉब्लम आएगी, बजट भी कम दिया जाएगा। तो साउथ इंडिया को इससे बजट भी कम मिलेगा। एक तो उन्होंने अच्छा कार्य किया, जनसंख्या को घटाया, नियंत्रण किया, मगर उनको इसके बदले क्या मिलेगा, तो घाटा होगा इसके बदले। और नॉर्थ इंडिया जहाँ पे पॉपुलेशन जो है वो दिन रात बढ़ाई जा रही है, तो उनको क्या होगा, इससे फ़ायदा होगा, क्योंकि उससे उनको बजट ज़्यादा मिलेगा और लोकसभा क्षेत्र ज़्यादा होंगे, ठीक है। तो ये इसको थोड़ा सा कम करने के लिए, ताकि साउथ इंडिया के लोगों को ख़राब ना लगे, और ये जो प्रोत्साहन चल रहा है परिवार नियोजन की हम बात करें, जनसंख्या नियंत्रण की बात करें, उसको धक्का ना लगे, इसे देखते हुए 1971 की जनसंख्या को लिया गया, क्योंकि इस टाइम की जो जनसंख्या थी वो बिल्कुल बैलेंस थी। नॉर्थ इंडिया चाहे बात करें, साउथ इंडिया, बैलेंस जनसंख्या जो है उस टाइम में थी, समझ रहे बात। तो ये चीज़ें हुई जिसके कारण 1971 की जनसंख्या को हम लोग लेते हैं। अब देखिए, तो इतना हमने समझ लिया कि अब अभी फिलहाल जो लोकसभा की सीटों की संख्या है वो 1971 की जनसंख्या के अकॉर्डिंग है। अब क्या होगा, अब जो है आने वाले समय में कुछ दिनों के बाद जब यहाँ पे नेक्स्ट जो यहाँ पे सेंसस होने वाला है, ठीक है, उसमें क्या होगा, 2025 के आसपास में उम्मीद करते हैं कि ये सेंसस हो जाएगा, ठीक है। तो उस सेंसस के बाद क्या होगा कि हमारे देश में एक इंपॉर्टेंट जो है डी लिमिटेशन जो है, ठीक है, डी लिमिटेशन जो है वो लगाया जाएगा। मतलब क्या होगा, इसका मतलब क्या है, डिलिमिटेशन का मतलब ये होता है कि हमारे देश में जो अलग अलग जो राज्य आप देख पा रहे हैं, वहाँ पे जो लोकसभा जो क्षेत्र आप देख पा रहे हैं, ठीक है, उनका जो दायरा है वो अलग अलग हो जाएगा, चेंज होगा उसमें, क्योंकि जनसंख्या अलग अलग होगी। मान लीजिए कि आप, यदि हम झारखंड की ही बात कर लेते हैं, ठीक है, ठीक है, तो हम झारखंड की ही बात कर लेते हैं, तो मान लीजिए कि दुमका में जो है जनसंख्या मान लीजिए बढ़ गया होगा तो उसका जो एरिया है वो थोड़ा घटेगा, वहाँ पर लोकसभा के क्षेत्र हो, जो लोकसभा सीटों की संख्या है उसमें हो सकता है बढ़ोतरी हो जाए। तो इस प्रकार की चीज़ें होंगी जिसको हम लोग बोलेंगे डिलिमिटेशन, ठीक है। तो एरिया में चेंज आएगा इसमें, ठीक है, जिसके कारण अभी जो अगला 2029 में जो इलेक्शन होगा लोकसभा का, 2024 में वो पाँच साल में इलेक्शन होता है लोकसभा का, 2029 का जो लोकसभा इलेक्शन होगा उसमें महिलाओं को वन बाई थ्री सीटें रिजर्व दे दी जाएंगी। इतनी चीज़ें आप समझ गए होंगे। चलिए नेक्स्ट सवाल की ओर बढ़ते हैं। अगला सवाल है, निम्नलिखित में से उन्नीस सौ निन्यानवे में किसके विघटन से जातीयवादी कांग्रेस पार्टी का गठन हुआ? तो इसको बोलते हैं एनसीपी, ठीक है, इसको बोलते हैं NCP, national nationalist Congress party, ठीक है। तो एनसीपी बोलते हैं, शरद पवार की पार्टी है, ये आपको मालूम होगा, शरद पवार महाराष्ट्र की ये पार्टी है, ठीक है, महाराष्ट्र में ज़्यादा एक्टिव है ये। तो ये बेसिकली उन्नीस सौ निन्यानवे में बनाई गई थी। तो यहाँ पे कांग्रेस पार्टी से ही ये टूट के बनी थी, ठीक है, जातिवादी कांग्रेस पार्टी बोलिए या एनसीपी बोलिए, नेशनलिस्ट कांग्रेस पार्टी बोलिए, ठीक है, इतनी चीज़ें क्लियर हो गई। नेक्स्ट सवाल हमारा क्या है, तो यहाँ पे कांग्रेस पार्टी सही आंसर होगा। नेक्स्ट सवाल है, निम्नलिखित में से कौन सा एक गैर आर्थिक घटकों में से नहीं है जो आर्थिक विकास में योगदान देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए, कृषि में विक्रय बचत, तो कृषि में जो विक्रय बचत है ये एक तरह की आर्थिक प्रक्रिया है जो हमारे देश में आर्थिक विकास में योगदान देती है, और बाकी भ्रष्टाचार क्या योगदान देती है क्या नहीं देती है। तो यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट सवाल की ओर बढ़ेंगे। अगला सवाल हमारा क्या है, निम्नलिखित में से कौन सा एक वित्त मंत्रालय का एक विभाग नहीं है? तो वह राजस्व बैंकिंग विभाग। देखिए, वित्त वित्त मंत्रालय के अंदर बैंकिंग नहीं आती है, बैंकिंग एक स्वतंत्र निकाय है, मतलब ये सिस्टम जो है बिल्कुल इंडिपेंडेंट है, तो ये आपको दिमाग में रखना पड़ेगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं और आगे हम यदि बात करें तो यहाँ पे अगला सवाल हमारा क्या है, चलिए हम लोग उसको देख लेते हैं। अगला सवाल है हमारा, यहाँ से स्टार्ट करेंगे 67 से, है ना। संसद में बजट संबंधित प्रक्रिया के विषय में मांग की राशि को घटाकर एक रुपया जो है करना है, तो इसको क्या कहा जाता है? तो इसको हम लोग बोलते हैं, आपके पास ऑप्शन है यहाँ पे नीति कटौती प्रस्ताव, ठीक है। चलिए यहाँ पे नेक्स्ट सवाल की ओर बढ़ेंगे। अगला सवाल हमारा क्या है, इकोनॉमिक्स का सवाल है, ठीक है। सैद्धांतिक रूप से यदि आर्थिक विकास की कल्पना करी जाती है तो इनमें से किस एक को साधारणतः ध्यान में नहीं रखा जाता है? तो हम बात कर रहे हैं किसकी, तो हम लोग बात कर रहे हैं आर्थिक विकास की, इकोनॉमिकल जो डेवलपमेंट है उसकी हम बात कर रहे हैं। तो उसमें विश्व बैंक से वित्तीय सहायता लेने में वृद्धि को हम लोग डिस्कस नहीं करते हैं। हम लोग विश्व बैंक से क्यों लेते हैं? जब हमारी आर्थिक स्थिति खराब होगी तभी तो हम लोग लेंगे बेसिकली, ठीक है। जैसे पाकिस्तान आपको मालूम है कि वो जो है अलग अलग देशों से वो क्या करता है, मांगता रहता है, तो ये चीज़ें होती हैं, तो आप समझ पा रहे हैं। तो यहाँ पे इसकी डिस्कशन नहीं होती। चलिए नेक्स्ट सवाल, हालांकि कर्ज तो खैर लेना पड़ता है, है ना, हमारे विकास के लिए लेना पड़ता है, that is different thing, but उसकी डिस्कशन उसमें नहीं होती। नेक्स्ट है, भारत में स्वतंत्रता के पश्चात प्रथम मंत्रिमंडल का कानून मंत्री कौन थे? तो ये हो जाएंगे आपके B R Ambedkar ji, doctor B R Ambedkar, option D, है ना, जिसे हम लोग संविधान के फादर के रूप में जानते हैं, फादर ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के रूप में हम लोग जानते हैं। नेक्स्ट सवाल की ओर बढ़ेंगे। अगला सवाल हमारा क्या है? सवाल है, भारत में 1975 में चालू की गई एकीकृत बाल विकास सेवा जो है उसमें योजना किसके द्वारा लागू की गई, ये आपसे पूछा है सवाल। तो this is very very important. HRD जो मंत्रालय है उसके द्वारा ये, तो यहाँ पे एचआरडी मंत्रालय जो है ये सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट सवाल की ओर बढ़ेंगे। अगला सवाल हमारा क्या है? सवाल है उन्नीस सौ इक्यानवे की औद्योगिक नीति के अनेक बिंदुओं पर आलोचना हुई थी, निम्नलिखित में से कौन सा एक बिंदु उनमें से नहीं उठा? तो यहाँ पे कई सारे ऑप्शन हैं। तो यहाँ पे सही आंसर क्या देखिए, अनिश्चित औद्योगिक विकास, इसके बारे में चर्चा हुई थी। विदेशी प्रतियोगिता के बारे में भी जो है खतरा है, उसके बारे में तो हमेशा चर्चा होती रहती है, इसलिए हम लोग जनरली कभी किसी देश से तुरंत बहुत ज़्यादा हम लोग क्या जो है समझौता नहीं कर लेते हैं, यदि हम बात करते हैं जब बिजनेस की बात आती है तो। उसके बाद विदेशी निवेश में गलत विश्वास, ये भी इसमें भी जो है चर्चा हुई थी। तो यहाँ पे कृषि सेक्टर की जो उपेक्षा है इसके बारे में कोई यहाँ पे चर्चा नहीं हुई थी, ठीक है। नेक्स्ट सवाल यहाँ पे हमारा, भारत सरकार द्वारा शेयर का पूंजी विनिवेश के लिए रंगराजन समिति की नियुक्ति कब की गई थी? तो यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ तिरानवे, ठीक है, उन्नीस सौ तिरानवे ऑप्शन बी यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट सवाल की ओर बढ़ेंगे। अगला सवाल हमारा क्या है देखते हैं। नेक्स्ट सवाल हमारा क्या है, सबसे तेजी से विकास करने वाली अर्थव्यवस्था जिसे हम ब्रिक कह रहे हैं, तो ब्रिक में दक्षिण अफ्रीका कब शामिल हुआ था? तो देखिए ये दक्षिण अफ्रीका जो है 2011 में शामिल हुआ था। हालांकि दिसंबर 2010 में ही जो है यहाँ पे सामने आ गई थी बात, तो यहाँ पे चूंकि 2010 ऑप्शन में नहीं है तो 2011 यहाँ पे सही आंसर होगा। अब देखिए इसके बारे में थोड़ी चीज़ें आपको क्लियर होनी चाहिए। देखिए यदि हम ब्रिक की बात करें तो सबसे पहले जो ब्रिक का जो फाउंडेशन मेंबर है, मतलब स्टार्टिंग वाले जो मेंबर है वो कौन है? तो बी आर आई सी पहले था, ठीक है, और बाद में जाकर 2011 में जो है दो साल के बाद आपके 2011 में आपका एस एस में शामिल हुआ था, मतलब साउथ अफ्रीका, ठीक है। तो अब देखिए सबसे पहले ब्रिक इसके इनिशियल फाउंडिंग मेंबर है। बी का मतलब क्या होता है? ब्राजील होता है, ठीक है। आर का मतलब क्या है? तो आर का मतलब रसिया है। उसके बाद आपका I for India है एंड सी फॉर सभी को मालूम है चाइना है, ठीक है। तो इतने चार पहले फाउंडर मेंबर थे। उसके बाद इसमें एस लग गया ब्रिक्स, अभी ब्रिक्स की नाम है, तो अभी है ये हो गया साउथ अफ्रीका, जो कि 2011 में ऐड हो गया इसमें साउथ अफ्रीका। उसके बाद अभी और चार जो है 2024 में अभी चार कंट्री और ऐड हुए हैं, ठीक है। इसमें कौन है? तो इसमें सबसे पहला नाम है ईरान का, उसके बाद है यूएई यूनाइटेड अरब अमीरात है, उसके बाद इसमें जो अगला नाम है वो क्या है? तो ईरान हो गया, उसमें इथोपिया का नाम आता है, इथोपिया इसमें ऐड हो गया है, ठीक है।
तो इसमें और एक जो कंट्री हो जाएगा वो हो जाएगा यहाँ पे इजिप्ट, जिसे हम मिस्र भी कहते हैं। इतनी चीज़ें आपको क्लियर हो गई। चलते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर। अगला सवाल हमारा क्या है? विश्व उपभोक्ता जो अधिकार दिवस है वो क्या मनाया जाता है? तो पंद्रह मार्च सही आंसर होगा, ठीक है। नेक्स्ट सवाल हमारा क्या है? भारत में राज्य सरकारों में निम्नलिखित में से कौन सा एक मुख्यतः राजस्व कर का भाग नहीं है? तो सीमा शुल्क ऑप्शन से यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। अगला सवाल हमारा क्या देखते हैं। अगला सवाल हमारा है 76, हिंदू भाद्रपद मास में जनजातियों की कौन सी पूजा होती है? ठीक है, तो यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा कर्मा। कर्मा डाल है ना, करम डाल जो होता है उसी से इसकी पूजा होती है, तो कर्मा सही आंसर होगा। नेक्स्ट है हजारीबाग का सूरज कुंड अट्ठासी डिग्री सी होता है यहाँ पे टेम्परेचर। भारत का सबसे ज्यादा जो है टेम्परेचर वाला यहाँ पे ये क्या है, जो है यहाँ पे हॉट स्प्रिंग है, ये हॉट स्प्रिंग हजारीबाग जिले में है, ठीक है, जिसे हम सूरज कुंड के नाम से जानते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट सवाल क्या है हमारा, नेक्स्ट सवाल की ओर बढ़ेंगे। संथालों में गांव के प्रधान को क्या कहते हैं? तो मोड़े मांझी, मतलब मांझी कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मांझी होगा सही आंसर। नेक्स्ट है छोटा नागपुर में फुसफुस बलुआ मिट्टी किस क्षेत्र में पाई जाती है? तो ये दामोदर जो वैली है उस रीजन में आपको मिलेगी। नेक्स्ट सवाल हमारा है धुमकुड़िया, धुमकुड़िया जो है किस जनजाति की सामाजिक संस्था है? तो धुमकुड़िया जो है वो उरांव लोगों की, ठीक है, उरांव लोगों की क्या है? तो ये जो है युवा गृह है, ठीक है, युवा मतलब जवान जो होते हैं उनके गृह, युवा गृह है ये, ठीक है, युवा गृह है युवाओं की, ठीक है। अगला सवाल है दामोदर घाटी निगम की स्थापना 1948 में हुई थी, ऑप्शन डी, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ते हैं, नेक्स्ट हमारा सवाल क्या है? नेक्स्ट सवाल हमारा क्या है? सवाल है रांची में कैथोलिक गिरजाघर की स्थापना कब हुई थी? तो ये 1909 में हुई थी, ठीक है। नेक्स्ट है टाना भगत आंदोलन की शुरुआत कब हुई थी? तो अप्रैल 1914 में हुई थी, ठीक है। अगला सवाल हमारा झारखंड का सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा है? देखिए ऊंचा जलप्रपात की हम लोग बात करें तो लोध जलप्रपात जो है वो सबसे ऊंचा जलप्रपात है, जो कि आपको लातेहार में मिलता है ना। अब यहाँ पे मगर सवाल देखिए, यहाँ पे बोला है कि लातेहार वाला ऑप्शन ही नहीं है, यहाँ पे किसके बारे में बोल रहा है? 100 मीटर जिसकी ऊंचाई है, 100 मीटर हुडरू जलप्रपात की ऊंचाई होती है, ठीक है, हुडरू। तो यहाँ पे झारखंड का सबसे ऊंचा जलप्रपात जिसकी ऊंचाई 100 मीटर है, तो 100 मीटर अंठानवे से 100 मीटर इसकी ऊंचाई मानी जाती है। तो यहाँ पे हुडरू जलप्रपात यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, जो कि स्वर्ण रेखा नदी पे है, रांची में स्थित है, ठीक है। नेक्स्ट हमारा संविधान सभा में छोटा नागपुर के इनमें से कौन से आदिवासी नेता सदस्य थे? तो यहाँ पे चार ऑप्शन है। तो संविधान सभा में आपको मालूम है कि जयपाल सिंह मुंडा, जिसे हम मरांग गोमके के नाम से भी जानते हैं, ठीक है, तो उनका जो है वो यहाँ पे आदिवासी सदस्य के रूप में थे संविधान सभा में।
ठीक है, तो इतना आपको मालूम है। संविधान सभा का कार्य क्या था? तो संविधान सभा का कार्य था संविधान का निर्माण करना। ठीक है, चलिए नेक्स्ट सवाल, झारखंड में मुख्यतः कितने प्रकार की फसलें पैदा होती है? तो यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा तीन। ठीक है, तो बेसिकली खरीफ, रबी और गर्मा फसल हम लोग बोलते हैं। ठीक है, इतना क्लियर है आपका। नेक्स्ट है, बिरहोर का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? तो बिरहोर का सही जो शाब्दिक अर्थ होता है, लिटरल मीनिंग होता है, वो होता है जंगल का आदमी। बीर का मतलब जंगल, हौर का मतलब आदमी, बीर हौर मतलब जंगल का आदमी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट सवाल के बढ़ेंगे। तो ये संथाली वर्ड है बेसिकली बिरहोर। नेक्स्ट है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में संपूर्ण सिंहभूम क्षेत्र में क्रांतिकारियों के प्रमुख नेता कौन थे? तो यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा Raja Arjun Singh, option B is the right answer. Next सवाल हमारा क्या है? नेक्स्ट सवाल की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट सवाल हमारा है, लाह शब्द, एल ए सी, लाह जो शब्द है उसकी उत्पत्ति संस्कृत के किस शब्द से हुई है? तो ये लक्ष्य शब्द से हुई है, लक्ष्य। ठीक है, और उसी से लाह बना है। नेक्स्ट है, छोटा नागपुर का क्षेत्र ब्रिटिश शासन के अंतर्गत कब आया था? तो आपको मालूम है, इसके बारे में हमने पिछली वीडियो में डिस्कस किया था। सत्रह सौ पैंसठ में इलाहाबाद की संधि हुई थी और बंगाल की जो दीवानी है, बंगाल की जो दीवानी है वो किसको मिल गई? तो बंगाल की दीवानी जो है वो अंग्रेजों को मिल गई। बंगाल की दीवानी का मतलब समझते हैं कि बंगाल से जो रेवेन्यू कलेक्शन का जो यहाँ पे पावर है वो अंग्रेजों के हाथ में चले गई। अब वो टैक्स यहाँ से वसूल सकती थी और बंगाल हमारा जो बिहार है वो बंगाल के अंदर ही आता था। तो सत्रह सौ पैंसठ यहाँ पे सही आंसर होगा। ठीक है, नेक्स्ट सवाल की ओर बढ़ेंगे। नेक्स्ट है, झारखंड में Tata iron and steel company उन्नीस सौ सात में हुआ था, बच्चा बच्चा जानता है, ऑप्शन सी जमशेद जी टाटा इनका जो है इन्होंने इसका निर्माण कराया था। नेक्स्ट सवाल, संथाल परगना काश्तकारी कानून कब बनाया गया था? ठीक है, तो देखिए अठारह सौ छिहत्तर में इसको बनाया गया था, मगर अठारह सौ छिहत्तर में कहीं ऑप्शन में है ही नहीं। यहाँ पे अठारह सौ छिहत्तर सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन में नहीं है। नेक्स्ट बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, झारखंड के प्रथम राज्यपाल कौन थे? तो डॉक्टर प्रभात कुमार, देख लीजिए जहां पे ऑप्शन हो, ऑप्शन डी। छोटा नागपुर में विल्किंसन कानून कब लाया गया था? तो अठारह सौ सैंतीस में लाया गया था, ऑप्शन डी। अब देखिए विल्किंसन कानून क्या है? विल्किंसन कानून में बेसिकली हुआ यह था कि जो विल्किंसन नाम के आपको मालूम है अफसर हैं, अंग्रेज अफसर, तो उन्होंने एक रूल बनाया कि जो कोल्हान का एरिया है, जो छोटा नागपुर का जो एरिया है, उसमें क्या होगा कि जो पुरानी परंपरा है, जो मुंडा मानकी सिस्टम यहाँ पे चल रहा था, मुंडा मानकी क्या सिस्टम है, ऑलरेडी हमने इस पर डिटेल वीडियो बनाया है, मुंडा शासन व्यवस्था इस पर Analyze4u करिएगा तो आपको यूट्यूब, यूट्यूब में वो वीडियो मिल जाएगी। ठीक है, तो मुंडा मानकी जो शासन व्यवस्था है जिसके अंतर्गत जो यहाँ पे, यहाँ पे झारखंड के जो आदिवासी लोग थे वो अपनी जो पुरानी परंपरा चलाते थे, जिसके अंतर्गत मान लीजिए किसी को सजा देना है, मान लीजिए कोई गांव का कोई गांव में उसने कुछ गलत कार्य किया तो उसमें उनको सजा देना है या अपनी सिस्टम को चलाना है, तो उसमें एक सिस्टम जो है वो वो चलाते थे। ठीक है, एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम एक तरह का था, तो उस सिस्टम को वो चला सकते थे। मगर जो क्रिमिनल केस होगा उसके संदर्भ में जो कोर्ट होगा वो डिसीजन लेती थी, मगर जो क्रिमिनल के बाद जो सिविल जो मामले थे उसका यहाँ पे डिसीजन वो मुंडा मानकी सिस्टम के अंतर्गत जो है आदिवासी लोग ले सकते थे, इसी कानून के अंतर्गत ये पास किया गया, ठीक है। तो ये अठारह में हुआ। तो इतनी चीज़ें आपको क्लियर हो गई। नेक्स्ट हमारा क्या है, नेक्स्ट चलते हैं हमारा अंतिम पड़ाव की ओर। सवाल है, अभी तक लाइक नहीं किया तो प्लीज़ एक लाइक जरूर कर दीजिएगा, और जिनको नोट्स प्राप्त करना है वो Analyze4u app में जाके आप नोट्स भी प्राप्त कर सकते हैं, टेस्ट सीरीज वगैरह सारी चीज़ें उपलब्ध हैं। नेक्स्ट है, छोटा नागपुर काश्तकारी कानून कब लागू किया गया? ठीक है, तो छोटा नागपुर आपको मालूम है 1908 में, ऑप्शन डी। झारखंड में आदिवासियों के फूलों के त्यौहार का नाम क्या है? तो यहाँ पे सरहुल होगा, ठीक है। हालांकि बाहा पर्व भी फूल से ही संबंधित है, ठीक है, मगर जो सरहुल है, देखिए टूसू क्या है, तो टूसू का संबंध है, टूसू एक युवती का नाम था, कुंवारी युवती थी जिसके ऊपर एक राजा की गलत नजर आई, ठीक है, और राजा ने कहा कि इसको मुझे सौंप दो, मगर गांव वालों ने क्या किया, गांव वालों ने इसका अपोज किया, जिससे गांव वालों पे अत्याचार किए गए, और उसी क्रम में टुसु ने जो है एक नदी में, उफनती नदी में जिसमें काफ़ी ज़्यादा पानी था, उसमें कूद कर अपनी जो है आत्मरक्षा करते हुए, एक तरह के सम्मान की रक्षा करते हुए उन्होंने जो है उसमें अपना बलिदान दे दिया। और उसी के याद में टुसु जो है यहाँ पे बेसिकली इस प्रकार का बांस की जो है चीज़ें होती है, उसमें कागज़ के इस तरह से जो है फूल वगैरह बना के, डिज़ाइन बना के जो है लोग नदी में प्रवाहित करते हैं, ठीक है, बहाते हैं, तो वो है टुसु पर्व। उसके बाद जो है यहाँ पे सरहुल पर्व की बात करें तो बहा पर्व जो है फूल से संबंधित ही है। बहा का मतलब फूल होता है संथाली में। सरहुल का मतलब क्या है? सरहुल का मतलब होता है साल का फूल। तो बेसिकली जो साल का फूल जब आता है तो इनके जो मान, जो इनके जो पुजारी होते हैं, ठीक है, वो क्या कहते हैं, पुजारी जो है वो जैसे जो चल्ला होता है ना, मतलब कि जो रूफ होता है, घर का जो रूफ होता है, उसमें वो फूल जो है वो डालते हैं और एक पूजा होती है जिसे हम सरहुल पूजा कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे सरहुल सही आंसर हो जाएगा। और हमें ये मालूम है सरहुल का मतलब साल का फूल, और साल हमारा झारखंड का राष्ट्रीय जो है पेड़ है, ठीक है, आपको याद रखना है। कर्मा तो आपको मालूम है, भाद्रपद की हम बात कर रहे थे, भाद्रपद में ये होता है कर्मा, ठीक है, करम डाल से ये इसकी पूजा होती है। नेक्स्ट हमारा है सोहराई किस जनजाति का सबसे बड़ा पर्व है? तो संथाल का है सोहराई। उसके बाद झारखंड के किस नृत्य शैली को राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय प्रसिद्धि मिली है? तो छऊ को मिली है, ऑप्शन डी, ठीक है। नेक्स्ट, पारसनाथ पहाड़ी की ऊंचाई कितनी है? तो यहाँ पे सही आंसर क्या हो जाएगा, 4480। आप इसको गूगल करेंगे तो आपको ये मिलेगा 4478। तो यदि ये ऑप्शन में रहे तो इसको भी आप टिक कर सकते हैं, 4480 फुट रहे तो ये भी आप ऑप्शन में टिक कर सकते हैं। झारखंड के प्रथम मुख्यमंत्री कौन थे? तो झारखंड के प्रथम मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी जी थे। तो।